Hello students, welcome to VAYU LEARNING। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे Seed. तो देखो, Seed जो है वो कैसे बनेगा? जब एक ओव्यूल जो है फर्टिलाइजेशन हो जाएगा और वो ओव्यूल किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Seed में कन्वर्ट हो जाएगा। तो Seed क्या है? ओव्यूल्स जो है वो फर्टिलाइजेशन के बाद Seed में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब Seed के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? एक Seed किसका मिलके बना होता है? Seed कोट का मिलके बना होता है और एम्ब्रियो का मिलके बना होता है। अब जो एम्ब्रियो है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? उसके अंदर रेडिकल होती है, एम्ब्रियोनल एक्सिस होती है, ओके, प्लूम्यूल प्रेजेंट होता है और कॉटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो जो एम्ब्रियो होगा, जैसे कि ये है एम्ब्रियोनल एक्सिस, यहाँ पर क्या देख रहे हैं, दो कॉटिलिडन्स प्रेजेंट हैं, ये दो कॉटिलिडन्स हैं और इस एंड पे एम्ब्रियोनल एक्सिस के क्या प्रेजेंट है, प्लूम्यूल प्रेजेंट है और इस एंड पे जो है वो एम्ब्रियोनल एक्सिस के रेडिकल प्रेजेंट है। ये रेडिकल क्या है, इसको हम बोलते हैं एम्ब्रियोनिक रूट, ठीक है, इससे रूट सिस्टम बनेगा। प्लूम्यूल क्या है, एम्ब्रियोनिक शूट, जिससे शूट सिस्टम बनेगा। इन दोनों को हम क्या बोलते हैं, कॉटिलिडन्स। कॉटिलिडन्स। अब ये कॉटिलिडन्स क्या है, जब एक Seed जर्मिनेट करता है उस समय उससे क्या होता है, फर्स्ट Seed लीफ निकलता है, उसको हम क्या बोलते हैं, कॉटिलिडन। ये जो फर्स्ट Seed लीफ जो है, यानी जो ये एम्ब्रियोनिक लीफ जो है, ये ट्रू लीफ नहीं होता, ट्रू लीफ तो बाद में बनेंगे, ठीक है। तो ये जो Seed जर्मिनेट होगा उससे जो फर्स्ट Seed लीफ निकले, निकलेगा उसको हम कॉटिलिडन बोलते हैं। अब ये कॉटिलिडन कुछ प्लांट में अगर एक प्रेजेंट है तो उस बेसिस पे हम उस प्लांट को बोलते हैं मोनोकॉट प्लांट, ठीक है, मोनोकॉट प्लांट। जैसे कि वीट है और मेज़ है, ये दोनों क्या है, मोनोकॉट्स हैं, वीट और मेज़ मोनोकॉट प्लांट है। और जिसमें कॉटिलिडन्स दो होंगे, जैसे मैंने यहाँ पे जो डायग्राम बनाई है इसमें दो कॉटिलिडन, तो ये डाइकॉट प्लांट का है, ठीक है। जैसे ग्राम और पीस, ये कैसे है, इनमें दो कॉटिलिडन्स प्रेजेंट हैं, तो ये डाइकॉट प्लांट हो गए। तो अब इस बेस पे ही हम क्या पढ़ेंगे आज, डाइकॉटिलिडनस Seed और मोनोकॉटिलिडनस Seed, ठीक है। तो पहले हम बात करेंगे dicot seed के स्ट्रक्चर की, ठीक है। इसमें यहाँ पर हम ये डायग्राम देख रहे हैं, इसमें हम क्या देख रहे हैं, हमने अभी पढ़ा था कि एक Seed जो है वो किसका मिलके बना होता है, Seed कोट का और एम्ब्रियो का, ठीक है। तो बात करते हैं Seed कोट। यहाँ पर हम जो छिलका होता है, जैसे कि, अ, ये चने हैं, ठीक है, चने को जब हम भिगो के रख देंगे तो कुछ टाइम के बाद उसमें से आप देखोगे ऊपर से जो छिलका है वो निकल जाएगा। इसको हम क्या बोल रहे हैं, छिलके को, इसको हम बोलते हैं Seed कोट। पहले ज़रा हम इसको समझते हैं। Seed कोट का जो Seed कोट है, यानी जो छिलका है, उसको हम क्या बोल रहे हैं, आउटर मोस्ट कवरिंग बोल रहे हैं, ठीक है। अब ये जो कवरिंग है ना, इसमें भी दो लेयर्स प्रेजेंट है। पहली वाली जो लेयर होती है बाहर साइड को, उसको हम बोलते हैं टेस्टा, और जो अंदर की लेयर होती है इसको हम बोलते हैं टेगमेंट। तो अभी हमने क्या देखा कि Seed कोट प्रेजेंट होता है। Seed कोट क्या है, आउटर मोस्ट कवरिंग है, उसके अंदर भी दो लेयर्स हैं, आउटर की टेस्टा है और इनर की टेगमेंट है। उसके बाद Seed कोट में ही आप देखो एक छोटा सा निशान देखने को मिलता है, जैसे चने को देखोगे तो उसमें एक छोटा सा निशान देखने को मिलता है, स्कार होता है Seed कोट के ऊपर। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम हाइलम बोलते हैं। यानी यहाँ पर ये वो वाला पॉइंट है जहाँ पर एक जब Seed का डेवलपमेंट हो रहा था तो वो फ्रूट से अटैच था, ठीक है। उस, उस पोर्शन को, उस स्कार को हम क्या बोलते हैं, हाइलम बोलते हैं। हाइलम के ही ऊपर जो है वो एक छोटा सा पोर प्रेजेंट होता है, हाइलम के ऊपर एक छोटा सा पोर प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं माइक्रोपाइल, ठीक है। अब बात करते हैं एम्ब्रियो की। हमने अभी एम्ब्रियो देखा था, एम्ब्रियो में क्या होता है, एम्ब्रियोनल एक्सिस होती है। उस एम्ब्रियोनल एक्सिस के, ये देखो ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है, इस एम्ब्रियोनल एक्सिस के दोनों एंड्स में जो है वो क्या प्रेजेंट है, प्लूम्यूल प्रेजेंट है और रेडिकल प्रेजेंट है। रेडिकल हमें पता है क्या है, एम्ब्रियोनिक रूट, जिससे रूट सिस्टम बनेगा। प्लूम्यूल क्या है, एम्ब्रियोनिक शूट, जिससे शूट सिस्टम बनेगा। और साइड में हम देख रहे हैं, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं dicot seed, तो यहाँ पर एक कॉटिलिडन ये है, एक कॉटिलिडन ये है, तो यहाँ पर दो कॉटिलिडन्स देखने को हमें मिल रहे हैं। तो ये पूरा क्या है, स्ट्रक्चर हुआ डाइकॉटिलिडनस Seed का। अब यहाँ पर हम आगे पढ़ेंगे दो तरह के Seed इसी के अंदर, एक होते हैं एंडोस्पर्मिक Seed, ठीक है, एंडोस्पर्मिक Seed. एंडोस्पर्मिक Seed को हम क्या बोलते हैं, एल्बुमिनस Seed भी बोलते हैं, एल्बुमिनस Seed, एल्बुमिनस Seed और एंडोस्पर्मिक Seed, ठीक है। इनमें क्या होता है, एंडोस्पर्म क्या होता है, एक फूड स्टोरिंग टिश्यू है, ठीक है। ये क्या करता है, जो एम्ब्रियो होता है उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, ओके। जब हमने डबल फर्टिलाइजेशन एंजियोस्पर्म वाले ही वीडियो में हमने डबल फर्टिलाइजेशन देखा था, तो उसमें एम्ब्रियो था और एंडोस्पर्म था। एम्ब्रियो किसको, किससे नरिशमेंट ले रहा था, एंडोस्पर्म से ले रहा था। तो एंडोस्पर्म में क्या है, फूड है, जिससे वो क्या करेगा, एम्ब्रियो को नरिश करेगा, ठीक है। जैसे कैस्टर, कैस्टर के अंदर जो है एंडोस्पर्मिक Seed होता है, यानी एंडोस्पर्मिक Seed जिसमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो इसको हम एल्बुमिनस Seed भी बोलते हैं। अब जिनमें एंडोस्पर्म नहीं होता उनको हम क्या बोलते हैं, non endospermic seed, non endospermic seed और ex albuminous, ex albuminous seed, ex albuminous seed. अब इनमें क्या होता है कि जो एंडोस्पर्म है वो प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। मैच्योर Seed होगा उसमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब एक एम्ब्रियो पूरी तरह से एंडोस्पर्म को कंज्यूम कर जाएगा तब उस केस में Seed के अंदर एंडोस्पर्म नहीं होगा, ठीक है। ये किस में देखने को मिलते हैं हमें, नॉन एंडोस्पर्मिक Seed, बीन में, ग्राम्स में और पीस में। यहाँ पर जो Seed होता है वो नॉन एंडोस्पर्मिक होता है, यानी उसमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं होता। नेक्स्ट हम बात करेंगे Monocot seed की। तो बात करते हैं मोनोकॉट के Seed की। तो मोनोकॉट का जो Seed होता है उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम सबसे पहले किसकी बात करेंगे, Seed कोट की। तो जो Seed कोट होता है यहाँ पर वो क्या होता है, फ्यूज़ होता है फ्रूट की वॉल के साथ, ठीक है, फ्यूज्ड होता है। अब देखो फ्रूट की वॉल को क्या बोलते हैं हम, पेरिकार्प बोलते हैं।
ठीक है, तो ये पहला पॉइंट है कि जो इसमें मोनोकॉट का Seed होता है उसका जो Seed कोट होता है वो मेम्ब्रेनस होता है और कैसा होता है, फ्रूट की वॉल के साथ फ्यूज़ होता है। दूसरे बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे एंडोस्पर्म की। ठीक है, एंडोस्पर्म जो होता है वो लार्ज एरिया है, इसमें क्या है, रिजर्व फूड मटेरियल है, क्योंकि एंडोस्पर्म क्या करता है, फूड सप्लाई करता है एम्ब्रियो को, है ना। तो एंडोस्पर्म के अंदर ही यहाँ पर बाहर साइड पे देखो, एंडोस्पर्म में ही क्या है, आउटर लेयर जो होती है एंडोस्पर्म की, उसको हम क्या बोलते हैं, एल्यूरॉन लेयर। ये क्या है, एक प्रोटीन की लेयर है, प्रोटीनीशियस लेयर है। तो ये वाला पॉइंट थोड़ा सा ध्यान करने वाला है कि जो एल्यूरॉन लेयर होती है वो क्या है, एक प्रोटीनीशियस लेयर है, आउटर मोस्ट कवरिंग होती है किसकी, एंडोस्पर्म की। उसके बाद एंडोस्पर्म जो है यहाँ पर हमने देखे थे एंडोस्पर्मिक और नॉन एंडोस्पर्मिक Seed है ना। तो जो मोनोकॉट्स होते हैं इसमें ज़्यादातर Seed कैसे होते हैं, एंडोस्पर्मिक ही होते हैं, यानी उनमें एंडोस्पर्म जो है वो मोनोकॉट के Seed में प्रेजेंट होता है। कुछ ऐसे जो मोनोकॉट्स हैं जिनमें एंडोस्पर्म नहीं होता वो होते हैं ऑर्किड। ठीक है, ये तो हम पढ़ चुके हैं कि नॉन एंडोस्पर्मिक Seed और नॉन एंडोस्पर्मिक Seed जो है वो क्या होते हैं। ठीक है, नॉन एंडोस्पर्मिक जिनमें एंडोस्पर्म जो होगा वो एम्ब्रियो पूरी तरह से जब कंज्यूम कर लेता है, अभी हमने पढ़ा था जब डाइकॉट पढ़ा था उसके अंदर। फिर उसके बाद बात आती है एम्ब्रियो की। एम्ब्रियो भी हमने देखा था एम्ब्रियो में क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पर एम्ब्रियो जो है वो कैसा स्मॉल है, एक ग्रूव में प्रेजेंट है at the end of, at the one end of endosperm. तो यहाँ पर ये हम देख रहे हैं, ये इस एंड पे क्या प्रेजेंट है, ये एम्ब्रियो प्रेजेंट है। अब यहाँ पर एक मेन पॉइंट है, स्कूटिलम जो है ये क्या है, कॉटिलिडन है। तो मोनोकॉट में एक कॉटिलिडन प्रेजेंट है, क्योंकि हम इसको मोनोकॉट बोल रहे हैं, है ना, एक ही कॉटिलिडन है। इसके कॉटिलिडन को हम बोलते क्या है, ये चीज़ हमें याद रखनी है। इसके कॉटिलिडन को हम स्कूटिलम बोलते हैं। एक शॉर्ट एक्सिस प्रेजेंट होती है, ये भी हमें पता है। जो शॉर्ट एक्सिस है उसके एक एंड पे प्लिम्यूल है, दूसरे एंड पे क्या होगा, रेडिकल। लेकिन एक चीज़ हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है कि जो रेडिकल और प्लिम्यूल होती है इनको एक कवर जो है वो रहता है। तो जो प्लिम्यूल की कवरिंग रहती है, प्रोटेक्टिव शीथ रहती है, उसको हम बोलते हैं कोलियोपटाइल। इसको क्या बोलते हैं, कोलियोपटाइल। ये देखो यहाँ पे प्लिम्यूल की जो, ये प्लिम्यूल है, प्लिम्यूल की जो प्रोटेक्टिव कवरिंग है इसको हम क्या बोल रहे हैं, कोलियोपटाइल। और रेडिकल की जो प्रोटेक्टिव कवरिंग है इसको हम बोल रहे हैं कोलियोराइजा। तो इस तरह से मिलकर ये पूरा जो है वो एक मोनोकॉट का Seed बन जाता है, जिसमें Seed कोट याद रखना फ्यूज्ड होता है मोनोकॉट के Seed में। एंडोस्पर्म में एक प्रोटीन की लेयर जिसको हम एलुरॉन लेयर बोलते हैं, ठीक है। और नॉन एंडोस्पर्मिक Seed मोनोकॉट के केस में किसमें होता है, ऑर्किड्स में होता है। स्कूटिलम जो है वो मोनोकॉट का कॉटिलिडन है, ठीक है। और प्लिम्यूल को कौन सी शीथ या कवरिंग जो है वो कवर करती है, कोलियोपिटाइल, और कोलियोराइजा रेडिकल को कवर करती है। बस ये सारे पॉइंट जो है वो कवर कर देते हैं एक मोनोकॉट का Seed का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये था आज की क्लास का कि मोनोकॉट और डाइकॉट का Seed क्या होता है, Seed क्या है, ये पूरा आज की क्लास में हमने देखा।